JAI JANSHAKTI से मैं आपका होस्ट एंड दोस्त राहुल निमेश आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। My dear friends, ये वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। आप लोगों से मेरा निवेदन है कि आप इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, कहीं से भी आप इस वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। यदि आप वीडियो को कहीं से स्किप कर देते हैं तो आपको जो मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं, जो मैं आपसे इस वीडियो में बातचीत करने वाला हूं, आपको अच्छे तरीके से समझ में नहीं आ पाएगा। देखिए, आप किसी भी यूट्यूब चैनल को फॉलो करते हैं या किसी भी यूट्यूबर की आप वीडियो देखते हैं, मैं आपको ये रिक्वेस्ट करता हूं कि आप वीडियो को कंप्लीट देखा करें। उससे क्या होगा, आपको अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगा कि सामने वाला व्यक्ति हमें क्या बताना चाह रहा है और ये क्या ये इन्फॉर्मेशन देने वाला है। क्योंकि बहुत सारे लोगों को मैंने देखा है वीडियो सिर्फ और सिर्फ पूरी देखते नहीं है और स्किप कर करके ही देखते हैं। देखिए, इसीलिए मैं आपको बता दूं, मैं आपसे यही रिक्वेस्ट करता हूं बार-बार कि वीडियो को भैया कंप्लीट देखा करो। भले अगर डेटा की प्रॉब्लम है तो लो क्वालिटी पे करके देख लिया करो। मैं तो सिर्फ इसीलिए अपना ऑडियो रिलीज़ करता हूं जिससे कि लोगों को सही और सटीक जानकारी मिल सके और लोग अच्छे तरीके से समझ सकें। देखिए, अगर आपको जानकारी नहीं है, क्योंकि दिन प्रतिदिन आप लोग सौ दो सौ हमसे जुड़ ही रहे हैं, तो देखिए मैं आपको बता दूं, आप हमारा पुराना जाकर के वीडियोस चेक कर लीजिएगा। JAI JANSHAKTI पिछले डेढ़ वर्ष से लोगों को जागरूक कर रहा है, लोगों को अवेयर कर रहा है। पहले जो स्कैम चल रहा था लोन एप्लीकेशंस को लेकर के, उसको उसके रिगार्डिंग सभी को बताया है वीडियोस के माध्यम से, जितना हो सका है अवेयर किया है। बट मैं इस विषय पर कभी बोलना नहीं चाहता था, क्योंकि बहुत सारे ऑलरेडी यूट्यूबर इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करा रहे थे इस विषय पर। बट जब मुझे पता लगा, लोगों ने कहा कि सर आप इस विषय पर भी थोड़ा जानकारी दें, तो मैंने देखा कि लोग मैंने लोगों को इन्फॉर्मेशन के साथ साथ में मिसगाइडेशन भी दे रहे हैं। जैसा कि मैंने देखा था, बता एक कैप लगाता है भाई, वो वीडियो वगैरह शूट करता है और ये वो इसी विषय पर वीडियो लेकर के आता है। उसके पास में शायद यही विषय है और वो इसी विषय पर बात करता है हमेशा, loan moratorium और लोन को लेकर के ही। तो वो व्यक्ति किसी को एडवाइस कहता है कि आप रिकवरी एजेंट को पीट दो, आप ऐसा कर दो, आप वो कर दो। देखिए, आपको मैं एक बात कहना चाहूँगा, कानून से बढ़कर कुछ नहीं है, कानून को कभी हाथ में नहीं देना चाहिए। मैंने अपनी वीडियो में ये पहले भी कहा है और मैं पिछले डेढ़ वर्ष से हर एक व्यक्ति को यही जानकारी देता हूँ, कानून से बढ़कर के कुछ भी नहीं है। ठीक, अब जैसा कि आप लोग थंबनेल देख पा रहे होंगे स्क्रीन पर, बड़ी खुशखबरी, bank और nbfc को देना पड़ेगा moratorium. तो देखिए सिचुएशन कहाँ पर आ गई है, आप लोगों को पता है कोविड को चलते ही कितनी परेशानी है, आप इतने परेशान हैं बहुत ज़्यादा। किसी भी भाई के पास में अर्निंग का कोई भी स्रोत नहीं है, किसी प्रकार की भी अर्निंग किसी भी व्यक्ति की नहीं हो पा रही है। ये बात आप भली भांति जानते हैं जो भी मिडिल क्लास व्यक्ति हैं। अब आपको पता है कि भाई देखिए, जो मिडिल क्लास व्यक्ति है फंसता वही है। किसी भी कोई भी आरबीआई की स्कीम आ जाए या कोई भी है गवर्नमेंट, मैंने देखा है अक्सर, ये मेरा एक्सपीरियंस रहा है आ, अब तक, हालांकि मैं तो ज़्यादा मेरी उम्र नहीं है, बट मेरा ये एक्सपीरियंस रहा है कि कोई भी आ, कुछ भी होता है लेकिन फंसता मिडिल क्लास व्यक्ति ही है।
ठीक। बट अब जो सिचुएशन है, देखिए आपके पास में बिल्कुल भी पैसा नहीं है, आप इस बात को जानते हैं, और आपके पास में कोई भी अर्निंग का किसी भी तरीके कोई माध्यम नहीं है। और अब आपके मन में ये डर है कि सर जी Bank और nbfc के जो रिकवरी एजेंट हैं, कोई हमें ऐसा बोल रहा है वैसा बोल रहा है। तो देखो, मैं आपको ये रिकमेंड करता हूँ कि अगर आपके पास में कुछ अभी व्यवस्था नहीं है तो आप Bank को एक लेटर के माध्यम से सूचना दे दें कि देखिए हमारे पास में बिल्कुल भी पैसा नहीं है, अब आप जो करना चाहते हैं देखिए वो अपना लीगल प्रोसीडिंग कर लीजिएगा, लेकिन हमारे पास में अभी पैसे की व्यवस्था नहीं है। हमारे पास में जब पैसे की व्यवस्था होगी, जब सारी सिचुएशन सही होगी, तो हम अपने आप ही पेमेंट कर देंगे। बट यार इतना घबराने की ज़रूरत क्या है? आप इतना क्यों डर रहे हैं कि मेरे घर पे पुलिस आ जाएगी, मेरे घर पे ऐसा हो जाएगा, moratorium हमें मिलेगा या नहीं मिलेगा? देखिए सिचुएशन को समझिए और अपने घरों में सुरक्षित रहिए। आप बिल्कुल भी किसी से ना घबराएं, बिल्कुल भी किसी से ना डरें। और आप जो कहते हैं ना ये रिकवरी एजेंट, पुलिस केस, ये सब चीज़ें, तो देखिए इनके चक्कर में आप ना पड़ें, इनकी कॉल्स वगैरह को इग्नोर करें। एक बार सिर्फ रिप्लाई कर दें कि हाँ भाई मेरे पास में पैसे की व्यवस्था नहीं है, उनको सूचना देकर के बाद में आप उनकी कॉल्स को भी इग्नोर कर दें, तो कोई मुझे लगता है दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन Bank को रिटर्न में ज़रूर सूचना दे दें कि देखिए मेरे पास में ये समस्या है और अभी पैसे में का जो सिस्टम है, सारा सिस्टम ये आप बता दें, क्योंकि आज की सिचुएशन बहुत ज़्यादा ख़राब है और लोगों के पास में कोई भी पैसे की व्यवस्था नहीं है। ठीक, अब Bank और nbfc को आपको पता है कैसे moratorium देना पड़ेगा, मैं आपको समझाता हूँ। देखिए जब Bank को पता है कि भाई किसी के पास में पैसा नहीं है, अभी फ़िलहाल में उनके पास में अरेंजमेंट नहीं हो पा रहा है, ठीक, आपके अकाउंट्स को एनपीए में पहुंचाएंगे, तो देखिए एनपीए में जाने के बाद में क्या सिचुएशन होगी, Bank की जो बैलेंस शीट है उस पर फ़र्क पड़ेगा, Bank को लॉस होगा। तो Bank इसीलिए आपके अकाउंट्स वगैरह को एनपीए वगैरह तो नहीं करेगा, जहाँ तक मुझे लगता है। मजबूरन Bank को moratorium देना पड़ेगा, क्योंकि Bank ये नहीं चाहेगा कि मेरा पैसा फंसे, वो किसी ना किसी तरीके से पैसा अपना निकालने का प्रयत्न करेगा। ठीक, लेकिन आपको मैं बता दूं, ये जो moratorium है ना, इंटरेस्ट वाला जो आप लोगों को moratorium दिया जाता है, ये मेरे हिसाब से नुकसानदायक है। अगर moratorium Bank वगैरह कोई प्रोवाइड कराते हैं तो देखिए moratorium प्रोवाइड कराया जाए तो आपको इंटरेस्ट फ्री moratorium प्रोवाइड कराया जाए, आपको इसके लिए बैंकों से रिक्वेस्ट करनी चाहिए। और हम भी अपनी वीडियो के माध्यम से सभी Bank और nbfc से रिक्वेस्ट करते हैं कि लोगों की जो समस्याएं हैं इन समस्याओं को समझने का प्रयत्न करें। और अब लोगों को अभी फ़िलहाल में जो दिक्कत है उसके चलते अभी किसी व्यक्ति से किस्त वगैरह की डिमांड ना की जाए और लोगों को राहत दी जाए, किसी भी तरीके से परेशान ना किया जाए। तो आप लोग इस वीडियो को जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके शेयर करें, जिससे कि Bank और nbfc के पास भी ये वीडियो जाए और लोगों को राहत मिले। तो देखिए एक तरीका होता है, एक सिस्टम होता है। अभी मैं एक चीज़ देख रहा था, एक ऑर्गेनाइजेशन है, मैं नाम तो उसका लूँगा नहीं, तो वो ऑर्गेनाइजेशन क्या करे कि हम आपका लोन माफ़ कराएंगे। तो देखिए भाई मैं आपको बता दूं, भैया जो तरीका है, जो सिस्टम है, उसके अनुसार बात करो तो ज़्यादा बेटर है, वो अच्छा भी लगता है। लेकिन अगर आप तरीके से बाहर जा कर के लोगों को झूठा आश्वासन दे रहे हैं, वो सब चीज़ें कर रहे हैं, तो कैसे पॉसिबल है? तो भैया मैं बता दूं, कोई भी कुछ नहीं करेगा, जो भी करना है आपको करना है। और आप, आप सेल्फ डिपेंड बन के रहिए, इंडिपेंडेंट मत बनिए, किसी भी व्यक्ति के ऊपर डिपेंड मत बनिए, सेल्फ डिपेंड बनिए। माफ़ी चाहूँगा माय डियर फ्रेंड्स अगर मेरे किसी शब्द में दिक्कत आ गई है। आप किसी और व्यक्ति के ऊपर डिपेंड मत रहिए, आप बिल्कुल सेल्फ डिपेंड बनिए, वो ज़्यादा बेटर होगा। ठीक, आप अपने अधिकारों को समझिए, जब आपके पूरे अधिकार आपके समझ में आ जाएंगे आप बिल्कुल भी नहीं घबराएंगे और आप बिल्कुल टेंशन फ्री रहेंगे। ठीक, सबसे बड़ी बात तो मैं ये कहना चाहूँगा, आप सेल्फ डिपेंड बनना सीखिए, किसी व्यक्ति पर निर्भर मत रहिए। या राहुल निमेश अपनी वीडियो के माध्यम से कोई आपको moratorium नहीं दिला देगा, सिर्फ हम आपको बता सकते हैं, हम आपके राइट्स क्या हैं वो आपको जानकारी दे सकते हैं, हम सिर्फ और सिर्फ आपको जानकारी प्रोवाइड करा सकते हैं। ठीक, कोई भी है तो इसीलिए जो भी करना होता है खुद को ही करना होता है और आपको पता है सिचुएशन क्या चल रही है। अब ये जो भाई बहुत सारे ऐसे यूट्यूबर हैं जो लोगों को लगातार भ्रमित करते आ रहे हैं कि ऐसा वैसा, तो देखिए जितना आप ऐसी वीडियोस को देखेंगे, moratorium क्या हुआ ये वो, उतना आपके दिमाग पे जोर पड़ेगा, उतना आपको टेंशन होगा। आप बिल्कुल निश्चिंत रहिए भाई, जब होगा दे देंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बट जिसके पास में पैसा है और पैसा होते हुए वो ना दे रहा है तो देखिए उसके लिए तो समस्या वाली बात है ही है, ये बात आप भली भांति जानते हैं। मेरा वीडियो कैसा लगा? अगर वीडियो अच्छा लगा है तो मेरे भाई लाइक करना ना करना आपकी, आपकी मर्जी है, शेयर कर दें बस। मैं तो यही कहूँगा, जो भी व्यक्ति डर रहे हैं, जो भी व्यक्ति घबरा रहे हैं, और चैनल को सब्सक्राइब करना चाहें कर सकते हैं, क्योंकि हम आपके लिए बेहतर से बेहतर वीडियोस ला करके देंगे। बट आपकी जो क्वेरीज होंगी उन्हीं के अनुसार हम वीडियो लेकर के आएंगे। और गाइज़ एक निवेदन और करूंगा मैं आप लोगों से, देखिए अगर किसी व्यक्ति को मेरी इस वीडियो में कोई खामी नज़र आई है, कोई समस्या नज़र आई है, तो गाली गलौच ना करें, कमेंट में अपना सजेशन मुझे प्रोवाइड करा दें जिससे कि मैं सुधार कर सकूं। देखिए मैं आपको बता दूं, कोई भी व्यक्ति परिपक्व नहीं होता है, हर एक व्यक्ति से इन्फॉर्मेशन देने में या कुछ भी देने में दिक्कत हो सकती है, ठीक। बट आप लोग मुझे सजेस्ट ज़रूर कर दें, क्योंकि मैं कोई लीगल एडवाइज़र नहीं हूँ, मैं कोई फाइनेंशियल एडवाइज़र नहीं हूँ, मैं एक आम व्यक्ति हूँ और जितना मुझे बेसिक जानकारी है मुझे लगता है कि वो आपको भी होना चाहिए, उसी के आधार पर मैंने ये इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कराई है। और गाइज़ अगर आप चाहते हैं सॉफ्टवेयर से रिलेटेड, टेक्नोलॉजी से रिलेटेड, जो एमएलएम से रिलेटेड फ्रॉड होते हैं उसके रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन चाहते हैं, तो मेरा दूसरा चैनल है राहुल निमेश, जिसका मैं लिंक आपको पिन कर दूंगा कमेंट में, तो आप उसे भी जा कर के सब्सक्राइब कर सकते हैं। और गाइज़ कोई भी सजेशंस हो आप ज़रूर दें, जिससे कि मैं अपनी वीडियोस को और बेहतर कर सकूं और आपके लिए बेहतर से बेहतर इन्फॉर्मेशन ला करके दे सकूं। तो चलिए फिर मिलूंगा किसी नेक्स्ट वीडियो में।